नमस्कार मित्रों, चलिए बात करते हैं कि कुंडली में, Horoscope में हम किस प्रकार देख सकते हैं कि धन योग का निर्माण हो रहा है या नहीं हो रहा है। देखिए, आपकी कुंडली में जो सेकंड हाउस होता है, कुंडली का जो दूसरा भाव होता है और एकादश भाव जिसे हम ग्यारहवां भाव भी कहते हैं, ये दोनों ही जो भाव हैं ये धन भाव कहलाते हैं। जो कुंडली का दूसरा भाव है ये संचित धन को दिखाता है, आपकी सेविंग्स को दिखाता है, आपकी एसेट्स को दिखाता है। और कुंडली का जो ग्यारहवां भाव है ये आपकी इनकम का भाव है, ये आपके लाभ का भाव है, या कह सकते हैं गेन्स का भाव है। तो एक तरह से दोनों ही जो भाव हैं कुंडली में, दूसरा और ग्यारहवां भाव, ये धन भाव कहलाते हैं। अगर इन धन भाव में से, यानी कुंडली का जो दूसरा भाव है या कुंडली का जो ग्यारहवां भाव है, इनमें से कोई भी, किसी का भी संबंध अगर कुंडली के लक्ष्मी स्थान के साथ हो जाता है, लक्ष्मी स्थान कौन सा है? देखिए, कुंडली का जो लक्ष्मी स्थान होता है उसे हम त्रिकोण स्थान भी कहते हैं, त्रिकोण भी कहते हैं। पहला, पांचवा और नवा, पहला, पांचवा और नवा भाव मिलकर त्रिकोण बनाते हैं और इसको हम लक्ष्मी स्थान भी कहते हैं। तो कुंडली का दूसरा भाव या कुंडली का ग्यारहवें भाव का संबंध अगर लक्ष्मी स्थान के साथ हो जाता है तो ये धन योग का निर्माण करता है। अब ये किस तरह से करता है, आइए समझ लेते हैं। देखिए, हमारी कुंडली में ये आप हमारे सामने देख सकते हैं, ये काल पुरुष की कुंडली है। काल पुरुष की कुंडली से मतलब है कि इसका जो फर्स्ट हाउस है, पहला भाव है, वो नंबर वन राशि से स्टार्ट होता है और नंबर, नंबर वन राशि मेष राशि या कह सकते हैं एरीज साइन को कहते हैं। तो पहले भाव से लेकर पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां और बारहवां, कुल मिलाकर हमारी कुंडली में बारह भाव होते हैं जो कि हमारे लाइफ साइकिल को, हमारे जीवन को दर्शाते हैं, जीवन में आने वाले जो भी पड़ाव होते हैं उनको दर्शाते हैं। अब इन इस कुंडली में जो धन भाव है वो ये आप देख सकते हैं मेरे सामने दूसरा भाव, इसको धन भाव कहते हैं, और ग्यारहवां भाव जिसको एकादश भाव भी कहते हैं, ग्यारहवां भाव, ये भी धन भाव है। जो दूसरा भाव है ये संचित धन को दिखाता है, हमारी सेविंग्स को दिखाता है, हमारी एसेट्स को दिखाता है। और जो ग्यारहवां भाव है ये हमारे इनकम को दिखाता है, हमारे लाभ को दिखाता है, हमारे गेन्स को दिखाता है।
अब कुंडली में दूसरे भाव यानी धन भाव और या ग्यारहवें भाव या एकादश भाव भी कह सकते हैं, इनका संबंध लक्ष्मी स्थान, लक्ष्मी स्थान कौन से? पहला, पांचवा और नवा। इनको त्रिकोण भी कहते हैं, पहला, पांचवा और नवा। ये जो भाव हैं ये लक्ष्मी स्थान कहे जाते हैं, पहला, पांचवा और नवा। इनके साथ अगर हो जाता है, इट मीन्स जो धन भाव है, चाहे वो दूसरा भाव है, चाहे वो ग्यारहवां भाव है, इनमें से किसी का भी संबंध अगर लक्ष्मी स्थान पहले भाव के साथ, पांचवें भाव के साथ या नौवें भाव के साथ हो जाता है कुंडली में, तो धन योग का निर्माण करता है। अब ये किस तरह से होता है आगे जान लेते हैं। अब ये जैसे मान लीजिए ये दूसरा भाव, दूसरा भाव का जो संबंध है पहले भाव के साथ या दूसरे भाव का संबंध पांचवें भाव के साथ किसी प्रकार से भी, और दूसरे भाव का संबंध नौवें भाव के साथ, या फिर ग्यारहवें भाव का संबंध पहले भाव के साथ, ग्यारहवें भाव का संबंध पांचवें भाव के साथ, ग्यारहवें भाव का संबंध नौवें भाव के साथ अगर हो जाता है तो धन योग का निर्माण करता है। अच्छा, इसमें क्या है, अगर दूसरे भाव का संबंध ग्यारहवें भाव के साथ या ग्यारहवें भाव का संबंध दूसरे भाव के साथ भी हो जाता है तब भी धन योग का निर्माण करता है, यानी एक अच्छे धन को दिखाता है। अब ये संबंध किस किस प्रकार से हो सकते हैं, आइए हम इसको जान लेते हैं। देखिए, पहले तरह का जो संबंध हो सकता है युति संबंध हो सकता है, कंजक्शन हो सकती है। जब दो ग्रह आपस में एक साथ बैठे हों तो उसे युति संबंध कहते हैं। या फिर दूसरे प्रकार का जो संबंध है परस्पर दृष्टि संबंध, जब दो ग्रह आपस में एक दूसरे को पूर्ण दृष्टि से देखते हों तो उसे परस्पर दृष्टि संबंध कहते हैं। या फिर तीसरी तरह का संबंध जिसमें जिसको क्षेत्र संबंध कहते हैं, जब दो ग्रह आपस में एक दूसरे की राशि में बैठे हों तो उसे क्षेत्र संबंध कहते हैं। अब चौथे प्रकार का जो संबंध है वो अत्यंत दृष्टि संबंध है। इसमें क्या होता है, जब कुंडली में एक ग्रह दूसरे ग्रह की राशि में विद्यमान हो और उस राशि का स्वामी उससे पूर्ण दृष्टि से देख रहा हो, तो इस प्रकार के अगर संबंध बनते हैं तो यहाँ पर धन योग का निर्माण होता है। और एक चीज, कुंडली में जो दूसरा भाव है अगर ग्यारहवें भाव के साथ या ग्यारहवां भाव दूसरे भाव के साथ अगर संबंध बनाता है तो भी ये धन योग का निर्माण करता है। ये एक मोटे तौर पर हम देख सकते हैं कि हमारी कुंडली में क्या धन योग का निर्माण हो रहा है या नहीं हो रहा है। बाकी कुंडली का और गहन विश्लेषण करने के बाद ही पता लगाया जा सकता है कि एक्चुअल में क्या कंडीशन है, क्या नहीं है।
तो एक मोटे तौर पर हम अगर देखना चाहें तो अपनी कुंडली में ये चीज़ देख सकते हैं। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।